Hello students, Navankur Vidyapeeth के DG lessons from the house of Navankur में आप सबका स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा सात का विषय विज्ञान पाठ ग्यारह का, जिसका नाम है जंतुओं और पादप में परिवहन का अभ्यास प्रश्नोत्तर बाय राजेंद्र सूर्यवंशी सर। तो शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक, कॉलम ए में दिए गए संरचनाओं का कॉलम बी में दिए गए प्रक्रमों से मिलान कीजिए। Column A, column B. Column A रंध्र, जिसका उत्तर है बाष्पोत्सर्जन। खा जाइलम, उत्तर है जल का परिवहन। गा मूल रोम, उत्तर है जल का अवशोषण। घा फ्लोएम, उत्तर है भोजन का परिवहन। अब देखते हैं प्रश्न नंबर दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। का हृदय से रक्त का शरीर के सभी अंगों में परिवहन खाली स्थान के द्वारा होता है। इसका उत्तर है धमनियों। खा हीमोग्लोबिन खालिस्तान कोशिकाओं में पाया जाता है। उत्तर है लाल रक्त। गा धमनियां और शिराएं खालिस्तान के जाल द्वारा जुड़ी रहती हैं। उत्तर है कोशिकाओं। घा हृदय का लयबद्ध विस्तार और संकुचन खालिस्तान कहलाता है। उत्तर है हृदय स्पंदन। चा मानव शरीर के प्रमुख उत्सर्जित उत्पाद खालिस्तान हैं। उत्तर मूत्र। छह पसीने में जल और खालिस्तान होता है। उत्तर है लवण। जा वृक्क अपशिष्ट पदार्थों को द्रव रूप से या द्रव रूप में बाहर निकालते हैं, जिसे हम खालिस्तान कहते हैं। उत्तर है यूरिया। झा वृक्षों में बहुत अधिक ऊंचाइयों तक जल पहुंचाने के कार्य में खालिस्तान द्वारा उत्पन्न चूषण अभिकर्षण बल सहायता करता है। उत्तर है बाष्पोत्सर्जन। प्रश्न नंबर तीन, सही विकल्प का चयन कीजिए। का पादपों में जल का परिवहन होता है। पहला जाइलम के द्वारा, दूसरा फ्लोएम के द्वारा, तीसरा रंध्रों के द्वारा, चौथा मूल रोमों के द्वारा। उत्तर है पहला जाइलम के द्वारा। खा मूलों द्वारा जल के अवशोषण की दर को बढ़ाया जा सकता है। उन्हें पहला छाया में रखकर, दूसरा मंद प्रकाश में रखकर, तीसरा पंखे के नीचे रखकर, चौथा पॉलीथीन की थैली में रखकर। उत्तर है दूसरा मंद प्रकाश में रखकर। प्रश्न नंबर चार, पादपों अथवा जंतुओं में पदार्थों का परिवहन क्यों आवश्यक है? समझाइए। उत्तर, पादप तथा जंतुओं में परिवहन द्वारा रक्त के माध्यम से भोजन, जल, ऑक्सीजन एवं अन्य महत्वपूर्ण उपयोगी पदार्थों को शरीर के विभिन्न भागों में पहुँचाया जाता है, जिससे मनुष्य जैविक क्रियाएँ करता है। परिवहन द्वारा उन अंगों में उत्पन्न हानिकारक पदार्थों जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, पसीना, मूत्र आदि को शरीर से बाहर निकाला जाता है। अतः पादपों और जंतुओं में पदार्थों का परिवहन आवश्यक है। प्रश्न नंबर पाँच, क्या होगा यदि रक्त में पट्टिकाणु नहीं होंगे? उत्तर, पट्टिकाणु चोट लगने पर थक्का जमाने में सहायक हैं। रक्त में यदि पट्टिकाणु नहीं होंगे तो चोट लगने पर थक्का नहीं जमेगा। थक्का ना जमने से शरीर से अधिक रक्त बह जाएगा, जिससे मनुष्य की मृत्यु भी हो सकती है। प्रश्न नंबर छः, रंध्र क्या है? रंध्रों के दो कार्य बताइए। उत्तर, पादप की पत्तियों में गैसों के विनिमय के लिए सूक्ष्म छिद्र होते हैं, जो रंध्र कहलाते हैं। रंध्रों के कार्य। पहला, पादपों में उपस्थित अतिरिक्त जल बाष्प बनकर उड़ता रहता है। दूसरा, रंध्रों से पत्तियाँ ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड का आदान प्रदान करती हैं। प्रश्न नंबर सात, क्या बाष्पोत्सर्जन पादपों में कोई उपयोगी कार्य करता है? उत्तर, बाष्पोत्सर्जन से चूषण अभिकर्षण बल उत्पन्न होता है, जिसके कारण मूलों द्वारा अवशोषित जल तने और पत्तियों तक पहुँचता है। यह पादपों को ठंडा भी रखता है। प्रश्न नंबर आठ, रक्त के घटकों के नाम बताइए। उत्तर, रक्त के घटक प्लाज्मा, लाल रक्त कोशिकाएँ आरबीसी, श्वेत रक्त कोशिकाएँ डब्ल्यूबीसी तथा पट्टिकाणु प्लेटलेट्स हैं। प्रश्न नंबर नौ, शरीर के सभी अंगों को रक्त की आवश्यकता क्यों होती है? उत्तर है पहला पॉइंट, रक्त ऑक्सीजन, भोजन, हार्मोन्स एवं अन्य आवश्यक पदार्थों को शरीर के विभिन्न भागों में ले जाता है। दूसरा, कार्बन डाइऑक्साइड तथा अन्य उत्सर्जी पदार्थों को शरीर के विभिन्न भागों से लाकर फेफड़ों एवं अन्य उत्सर्जी अंगों की सहायता से निष्कासित करता है। तीसरा, उपापचय में बने विषैले एवं हानिकारक पदार्थों को हानि रहित बनाने के लिए यकृत में भेजता है। इस प्रकार सभी अंगों को रक्त की आवश्यकता होती है। प्रश्न नंबर दस, रक्त लाल रंग का क्यों दिखाई देता है? उत्तर है, रक्त में लाल रंग का वर्णक होता है, जिसे हीमोग्लोबिन कहते हैं। हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण ही रक्त का रंग लाल होता है। प्रश्न नंबर ग्यारह, हृदय के कार्य बताइए। उत्तर, हृदय के कार्य। पहला, हृदय शरीर के समस्त अंगों एवं कोशिकाओं में शुद्ध रक्त प्रवाहित करता है। दूसरा, अशुद्ध रक्त को अंगों से एकत्रित करके फेफड़ों, वृक्क एवं यकृत में शुद्ध होने के लिए प्रवाहित करता है। तीसरा, हृदय रक्त में या रक्त के माध्यम से सभी कोशिकाओं को जल एवं अन्य उपयोगी पदार्थों का संवहन करता है। प्रश्न नंबर बारह, शरीर द्वारा अपशिष्ट पदार्थों को उत्सर्जित करना क्यों आवश्यक है? उत्तर है, शरीर में जैविक क्रियाओं के अंतर्गत कुछ हानिकारक पदार्थों का निर्माण होता है। इनका शरीर से बाहर निकलना अत्यंत आवश्यक है, अन्यथा शरीर में विष उत्पन्न हो जाएगा, जिससे मृत्यु हो सकती है। प्रश्न नंबर तेरह, मानव का उत्सर्जन तंत्र का चित्र बनाइए और उसके विभिन्न भागों को नामांकित कीजिए। उत्तर, मानव का उत्सर्जन तंत्र। यहाँ पे आप एक चित्र देख रहे हैं। इस चित्र को अपनी कॉपी पर ध्यानपूर्वक स्वच्छ तरीके से बनाएं एवं इसको नामांकित करें, जिसमें आप देख सकते हैं निम्न महाशिरा दी है, महाधमनी दी गई है, बायां वृक्क दिया गया है, दायां वृक्क दिया गया है, मूत्राशय दिया गया है, मूत्रमार्ग और मूत्ररंध्र दिया गया है। इस प्रकार ये सब तंत्र मिलकर उत्सर्जन तंत्र का निर्माण करते हैं। तो हमारा अभ्यास समाप्त हुआ। धन्यवाद।